अब बारेंग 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 आल आपकी लोग हम लोग देख रहे हैं अध्यार किट्वी ऑन लाइन यूटूप चैनल मैं राजिर मिश्रा आपका दोस्त आपका यार आपके सामने आजिर हूं तो एक बार ध्यान से फिर से सब्सक्राइब यारे आपके तक रहा ने जाने तक रहे हैं तो इक शितता है जैसे मां वीजी आपसे अचा कि रमेश है कि और मेश वाइशो है दो बारे से दस्मेश स्थान पर है कि दस्वें स्थान पर है कि दस्वें स्थान कर है कि कमला कि दाएं से स्थान पर है कि दोनों के मद्ध पांच व्यक्ति पांच व्यक्ति बैठे हैं तो आधित्तम व्यक्तिओं की संख्या क्याया होगी है अधित्तम संख्या बतानी है देखिए इन कोश्चनों में हमें केवल और केवल दूरी बैठानी होती है क्या बठाने होते हैं क्या बठाने होती हैं तो देखिए यहां इस्थान दिया विठती दिया है इन question में ध्यान बतना है हमें क्या बठाना है दूरी बठाना है और हमने बताया था आपको व्यक्ति में जब एक जोड देते हैं तो हमारी दूरी होती है क्या होती है दूरी और दूरी में एक माइनस कर देते हैं तो क्या होता है व्यक्तियों की संख्या आ जाती है दूरी में इस माइनस कर देते हैं तो हमारे वेक्तियों की संधा आ जाती है ये चीज पहले समझ में आ गए सबके की नहीं आई ये बात पताईए वेक्ति प्लस बराबर दूरी और दूरी माइनस बराबर वेक्ति अच्छा ये क्यों भी आ गया है देखिए जैसे ये एक वेक्ति है और इसके बीच में एक, दो, तीन डोग बढ़े हैं इन दो वेक्तियों के बीच में कितने लोग हैं? तीन लोग हैं अब अगर आप इसमें दूरी देखेंगे तो कितने की हैं? एक बूरी ये है बीच में एक दूरी ये है दो तो दूरी से एक कम वेक्टी होता है और वेक्टी से एक अधिक दूरी होती है यह चीज आपके समझ में आ रहा हो तो देए ऐसे निगा लिए यह लिखा है और यह लिखा है यहां पर दूरी कितने की आएगी एक की आएगी लेकिन बीच में वेक्टी कितने है जीओ एक मेंसे एक कम कर दिया कितने हो गए जीओ इसे ही यहां लिखा है A यहां लिखा है D एक ही वेल्यू कितने होती है वन दी की वेल्यू कितने होती है चार मेंसे एक गटा यह कितना आएगा तीन दूरी कितने की आई, तीन की लेकिन वेक्टी कितने आई के बीच में तो वेटा दो ही वेक्टी आईंगे बी और सी यहां तक चीजर समझ में आई यहां तक फीजर समझ में आई दूरी में से एक कम करते तो हमारे वेक्टीओं की संख्या हो जाती है और विक्ति में एक जोड़ दें तो हमारी दूरी आ जाती है और इन परस्नों में हमेशा केबल और केबल किसको बैठाना है दूरी को बैठाना है ना कि विक्तियों को बैठाना है अब हमारा कुश्चन क्या गया राथा देखिए आशा आप करियों को बाया और दाया ना समस्या थी तो भाईया अगर ध्यान से देखेंगे तो ये मेरा बाया हाथ है है मेरा बाया हाथ की नहीं ये मेरा दाया हाथ है जिस हाथ से छोटा वाला B बन जाए वो बाया हाथ और जिस हाथ से चोटा वाला D बन जाए वो दाया हाथ ऐसा होता है D, इस हाथ से D बनेगा तो जिस हाथ से चोटा वाला D बन जाए वो दाया हाथ और जिस हाथ से चोटा वाला D बन जाए वो बाया हाथ का है बाया में आप लोगों को बन पूजन हो रहा है पिर है अच्छा को हिरा है दो मार्मा को निया end of stress ॐ Giving यह पाय हो गया और ये लाइन इन दोनों के मध्य कeftने थो कि हम लोगों को यहां न должно अफा किया दूरी बांच वेक्ति बैठाने हैं तो दूरी कि इतने की बैठाएंगे हम छे की कितने की दूरी इतने होंगे तो क्या करेंगे हम यहां तक की पूरी दूरी क्या टतेंगे 10, 6, 16 16 और 12 कितना हुआ 16 ग्लस 12 कितना होगे 28 ये आ गई दूरी खुल दूरी आ गई 28 और पूछा क्या गया है अधिक्तम वेक्टियों की संध्या पूछी है दूरी में से एक कम कर दी जिए वेक्टि आ जाएंगे तो टोटल वेक्टि इस पंग्टि में कितने हैं 27 अब इस कोश्चन में किसी को कोई समस्या हो तो बताएंगे बस आपको दो चीजें ध्यार रहती है कि यहाँ पर पिकर में हम लोग केबल और केबल दूरी बैठाएंगे दूरी में एक कम कर दें तो वेक्टि आ जाएगा और वेक्टि में अधिक कर दें एक जोड़ दें तो क्या आ जाएगा दूरी आ जाएगा बस इतना संपल सा याद अच्छा है कि आच्छा कि इपन में वीविवेक्टि फूर आ जा उसके के नियुंतव वेक्टि पूंचते दो कमला दाएं से 12 फ्रान पर हैं कमला दाएं से इन दोनों के बीच कितने बह्तरा विठें हैं एक पांच विठती तो दूरी कितने कि भी हई कि नि कालने हैं को देखिए आपको पता है यहांसे लेकर यहां तक कितनी है दस ये दूरी ये रमेश थे ये दूरी कितनी है दस ये दूरी आपको पता है छे तो बची हुई ये जो दूरी है ये कितनी हो कही जार यहां तक किसी को कोई दिकत जैसे ये दूरी आपकी दस थी आपसे पुछार कि यहां से यहां तक की दूरी छे है तो बेटा इस भीटो हो बची इसमें कोई समस्या कोई समस्यां दिजम और चैली को आपको पता है यह 12 है यहां तक 16 तो कुछ दूरी कितनी आ गई सोला अब इसमें दूरी आये है पुछा क्या है निम्तम विक्ति सोला में से एक कम कर दीजिए पंदरा निम्तम विक्ति हो जाएंगे किसी को कोई डाउट कोई डाउट नहीं चलिए अब जराद एक पुशन और सिंपल सा हम आपको दे रहे हैं और जल्दी से बताएए कि उसका अंसर क्या होगा बस आपको दूरी बैठानी है कमलेश कमलेश बाएं से आठमें स्थान पर है रूपा दाएं से दस्वें इस्थान पर है रूपा दाएं से पाचवें इस्थान पर है पाचवें इस्थान पर है दूनों के मर्ज़े दूनों के मर्ज़े तीन विक्ति बैठे हैं किसे विक्ति बैठे हैं तीन विक्ति बैठे हैं तो नियुंतम विप्तियों की संख्या क्या होगी क्या होगी जल्दी से बताएं कमलेश बाएं से आठवे अस्थान पर है रूपा दाएं से पाचवे अस्थान पर है दोनों के मज़्ज़ तीन विप्ति बैठे हैं तो नियुंतम विप्तियों की संख्या क्या होगी और जितने लोगों ने भी वीडियो को शेर नहीं किया है जल्दी से शेर कर दीजे आप लोग हमारा भरपूर साथ दीजे देखे इस है कि जितने भी संस्था है जो अपने आपको कहते थे कि हम बच्छों के साथ हमेशा खड़े हुए हैं आज वो सारी संस्थाने लगभाइड़ बंद हो चुकी है केवल और केवल टीम अध्यर्न अकेडमी आपके साथ हमेशा खड़ी हुई है दरन संकल्ब के साथ खड़ी हुई है आपको पढ़ाई सुचारों गुद से आपकी च सब्सक्राइब लोग पुलिस से बच बचा के जैसे तैसे करके आप लोगों के पास तक आ रहे हैं आप लोगों को पता है कि लगण भी एक्सेंड गर चुका है उसके बाद भी हमारी पूरी टीम आ रहे हैं ऑप सरा रहे हैं मैं आ सब भी लोग आ रहे हैं तो थोड़ा साथ आप लोगों का लिजाए है इस परिवार को थोड़ा बड़ा बनाए जब संख्या देखेगी तो हमें भी पढ़ाने में मज़ा आएगा जितनी ज़्यादा संख्या होगी हमें भी पढ़ाने में अच्छा लगेगा और आप लोग अच्छे से पढ़ते रहें और बीद बीद में बातें मत किया करें बिल्कुल भी बातें करना जरूरी नहीं है कमेंट्स बिल्कुल कम किया करें आपस में बातें करने की कोई चलूरत नहीं है बस प्यार से पढ़ते रहें आंसर देते रहें हाँ आपको किसी भी टीचर का समझ में नहीं आ रहा है वो आप बताएं और बीद बीच में हसी मजाग सब चलता रहेगा तो सभी लोग वीडियो को शेयर करिए यूटूब चैनल पर चलिए बताएं जल्दी से इसका अंसर क्या होगा कई लोगों के अंसर सही आए है अब देखिए कमलेस बाय से आठमें इस्थान पर है कमलेस बाय से तो ये बटा हारा बाया है बाय से हमने आठमें इस्थान पर ले लिया कमलेस को कौन है ये कमलेज रूपा दाएं से पांचवें इस्थान पर है रूपा जो है वो दाएं से कोथे इस्थान पर है पांचवें इस्थान पर है रूपा इन दोनों के मद्धे कितने वेक्ति बैठे हैं तो तीन वेक्ति बैठे हैं तो बहन पर दूरी कितने की बढ़ाएंगे? चार की, वěक्ति से एक अधिक चार की हम ने दूरी बढ़ा दी क्या बढ़ा दी? दूरी बढ़ा दी, अब नियुंतं वेक्ति पूछा है नियुंतं दूरी कैसे निकालेंगे? यहां से लेकर यहां तक सब निकाल दीजिए आप क्या निकाल दीजिए? सब निकाल दीजिए तो यह दूरी आपको टोटल पता है यहां से यहां तक की 8 है यह दूरी 4 है तो यह कितनी बची बैटा? 8 में से 4 चला गया कितना बचा? 4 अब कुल दूरी आप निकाल सकते हो जी हां बड़े आरामसे निकाल सकते है 4 प्लस 5 तो 5-4 कितने आ गया 9 टोटल बैठी कितने बैठेंगे ये कुल दूरी आई है कितने आई है देखे ये 4 और ये यहां से लेकर यहां तक कितने दूरी थी 5 तो पांस चार नहीं यह कुल डूरी आई बेखती कितने बैठेंगे 8 कितने बैठेंगे 8 आगली बार समझ में कि आगली बार समझ में सभी के कोई धिकत आसानी से लग गया या ना सवाल ब lutooo POL बार पर देखे जिसके समझ में नाया हो घ्कमलेस एस आटमे स्थान पर थे कघbels और रूपा दाएंसे पांचमे इस पांचमी स्थान कॉर्थी यह देखी ऑ हैं से बनाया आठम ये दाएं से बनाया आप पांचमा ये कौन है? रूपा अब इन दोनों के मत्वों तीन वेक्ती बैठे हैं कितने वेक्ती? तीन वेक्ती तो हमें दूरी कितने की बठानी होगी? चार की अब आपको पता है बेठा यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी है? आठ ये दूरी कितनी है? चार तो ये कितनी बची? चार की तो बची कौन दूरी निकालनी है तो पांच प्लस चार कितनी हो गई? पांच चार, नौ कौन दूरी कितनी आ गई हमारी? नौ लेकिन दूरी से एक कम होता है व्यक्ति यानि 8 व्यक्तियों के संख्या कितनी हो गई? 8 अब मुझे लगता है इस कॉंसेप्ट में आपको कोई भी समस्या नहीं होगी आ गया कॉंसेप्ट अच्छे से समझ में सभी के समझ में आ गया एक बार सबी लोग कमेंट के लिए यस सर समझ में आ गया दूरी माइनस वन बराबर व्यक्ति व्यक्ति प्लस वन बराबर दूरी इस कॉंसेप्ट से अगर आप कोश्चन लगाएंगे तो एक भी कोश्चन आपका गलत नहीं होगा कोई भी चीजें याद नहीं रखनी है फार्मूला नहीं याद रखना है आपको बस केवल और केवल दूरी माइनस वन बराबर व्यक्ति व्यक्ति प्लस वन बराबर दूरी याद रखनी है और किलो मेटर के हिसाब से ना पलीजे आप उसके हिसाप से आपको निकाल देना है ठीक आगी बात समझ में सभी के अब आईए जरा कल वाला जो question था जिसमें सब लोगों को doubt था जिसमें सब लोगों को doubt था कि सर left और right नहीं समझ में आ रहा है तो देखे एक पंगती में रवी बाईए और से पंगरवा है रवी बाईए और से ये बाया है बाया से पंगरवा है रवी अमित दाएं से सोलवा है अमित जो है वो दाएं से सोलवा है तो ये दाएं आयसे जाएगा दाएं से कोथा है सोलवा है अमित दीपक रवी के दाएं दीपक जो है रवी के दाएं से चौथा है दीपक रवी के दाएं चौथा है अब रवी यह है रवी का दाएं किदर होगा दीपक रवी के दाएं से चौथा है दीपक is fourth to the right of रवी राइट किदर होगा इधर होगा चौथा है दीपक is fifth to the left of अमित अमीच के किदर होगा, left में, अब अमीच के ये left में है, नहीं है, यराइट में है, यानि कि हमारा यह वाला figure नहींगा, कौन सा figure बनेगा, बड़ा वाला figure बनेगा, overlapping नहीं होगा, देखे, रवी is 15th from the left end 15th हो गए left end से दीपक अमित is 14th from the right end अमित क्या हो गए 14 हो गए right end से दीपक is 5th to the left of अमित दीपक is 4th to the right of रवी रवी के 4 थे दीपक है और अमित के दाएं अब ये दाएं इधर दाएं ही बढ़ेगा और देखें दीपक रवी के दाएं दीपक जो है रवी के दाएं से चौथे है रवी का दाएं अब ये रवी है रवी का दाएं किदर जाएगा बिटा इदर जाएगा तो दीपक रभी के दाएं चौथे हो गए उसके बाद कह रहा है यदि दीपक अमित के बाएं पांचवा हो दीपक जो है अमित का बाया अब देखे इधर क्या होगा बाया होगा पांचवा ये हमारा फिगर बन गया अब कोशन कुछ भी बूस दे माल लिजे आपसे कहा जाए कि कुल बेटियों की संख्या कितनी होगी यहाँ पर तो हमारे कुल बेटियों की संख्या यहां से लेकर यहां तक आप निकाल दीजे कुल बेटियों की संख्या आ जाएगी ठीक 15 प्लस 4 उननेश पांच चौदा यह सब निकाल दीजे तो बस जब भी कुश्चन लगाना है आपको केवल और केवल दूरी रखनी है क्या रखनी है दूरी रखनी है वेक्तियों की संख्या नहीं रखनी है यह कुश्चन थे कल हम लोगों लगाये थे बहुत आसानी से लख सकते थे आप लोगों पहसे हुए थे चलिए आप जड़ा बताईए यह कुश्चन आप लोगों के लिए है धान से बताईए का जड़ा अंसर क्या होगा इन अरो अनुपम एक पंग्ती में अनुपम बायं छोर से ग्यार्मा है एक पंग्ती में अनुपम बायं छोर से ग्यार्मा है दीपक बायं छोर से तेर्मा है दीपक अनुपम के बायं है यदि उनके बीच में चार वेक्ती है तब पंग्ती में कितने वेक्ती है जल्दी से बताएं सबी लोग आंसर, एक पंक्ती में अनुपम बाएं छोर से, इन अरो, अनुपम is 11th from the left end, दीपक is 13th from the right end, बिटा यहां दोरू जगें पाया है, यहां दाया कर लीजे, दाया, इंग्लिस मसाही लिखा है, इंदी में गलत लिखा है, यहां दाया कर लीजे, आप देखे चलिए बनाते हैं हम लोग कुश्चन, कुछ नहीं करना है, जैसा कुश्चन कहता जाए, एक बंक्ति में अनुपम 20 खोर से 11 है, तो हमने भी अनुपम को 20 खोर से 11 है, अनुपम को 20 खोर से 11 हो गया है, दीपक दाय खोर से 13 है, दीपक को हमने दाएं सोर से तेरवा बना लिया यहां तक कोई रिकल्ट दीपक अनुपम के बाएं है अब देखिए क्या दीपक अनुपम के बाएं है अभी नहीं है दीपक अनुपम के दाएं है याने की हमारा ये वाला विगर नहीं बनेगा फिगर कैसा बनेगा ओवरलैपिंग वाला बनेगा ओवरलैपिंग वाला बनेगा देखिए कैसे अनुपम बाएं से ग्यारवें सिसान पर है अनुपम और दीपक दाएं से तेरवें सिसान पर है यह भूग जा दीपक अब अगर ध्यान से देखिए, दीपक अनुपम् के बाएं हैं अनुपम् के बाएं देखिए चला गया दीपक, यहां पर भैठ गया तो कोशन में यह खिलीर होगा, कि हमें डियाग्राम ऊवर्लैपिंग वाला बनाना है या बड़ा बाला बनाना है इस question में पहले हमने बड़ा वाला टेक्राम बना के देखा अन्पम को 11 में छोर पे रखा दीपक को 13 में छोर पे रखा बात में कहा दीपक अन्पम के बाएं है कहां पर है? बाएं है अब अन्पम का बाया किदर है? इधर है तो बाया इधर हो गया यानि ये वाला बिगर हमारा सही होगा, ये वाला बिगर हमारा सही नहीं होगा यहां तक बात समझ में आई सभी कि अब क्या कह रहा है बिटा, कह रहा है यति उनके बीच चार गट्टी है कितने गट्टी है, चार तो हमें दूरी कितने की बठानी होगी हमें दूरी 5 की बठानी होगी कितने की बठानी होगी 5 विक्ति से एक अधिक होता है क्या दूरी हमारा इन दोनों के बीच में कितने विक्ति है 4 विक्ति हैं तो दूरी कितने की बठानी है 5 अब क्या पूछा है तो पंक्ती में कितने वेक्ती हैं निकाल सकते हैं ये दूरी आपको पता है टोटल 11 यहां तक 5 है तो ये बेटा 6 बची की नहीं अब कुल दूरी निकालनी है तो 6 ये वाली दूरी और 13 ये वाली दूरी 13 और 6 कितना हुआ उननीस केंगे एक कम कर दीजिए 18 वेक्तियों की संख्या आजएगी 18 खुल वेक्तियों की संख्या आजएगी अच्छा कई लोगों को डाउट लग रहा होगा किसा ये गड़बड है ऐसा बनेगा कि नहीं बनेगा तो देखिए उनका डाउट भी मैं दूर कर देता हूं एक पंक्ती में अनकों वायचोर से 11 है किनों एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा ग्यारवे स्थान पर हो गया ये दाय चोर से तेरवे स्थान पर है दाय चोर से दीपक को तेरवे स्थान पर अपना है और इन दोनों के बीच में विक्ति कितने होने चाहिए? चार यानि एक, दो, तीन, चार विक्ति होंगे यानि दीपक यहां बैठा है यहां कौन है? अन्पम यहां कौन होगा दीकपक इन दोनों को बीच में चार विक्ति और यह दाएं से कौछे स्थान पर होना चाहिए 13 में लेकिन अगर ध्यान से गिनो तो पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छटे स्थान पर हैं कितने विक्ति और बढ़ादें टेरा हो जाएं साथ रेक्टि और बढ़ादें एक दो तीन चार पांच छे साथ अब देखो दीकपक दाएं से तेर्वें स्थान पर हो गया पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा चटा साथा आट नेवा नमा तसमा ग्यार्मा बारबा तेरवा यह दाएं से त्यर्में स् आप किसी को कोई डाउट कोई दिकतत तो नहीं है आगया असानी से समझ में जिसको यह चीज नहीं है यह समझ में यह चीज एक पारवाब समझ लिए देखिए अनुपम पाइशो से ग्यारवे है अनुपम को पहले हमने पाइशो से ग्यारवा मनाया एक, दो, तीन, चार, पाइश, साथ, आठ, आठ, दो, तस, ग्यारवे स्थांग पर कौन हो गए अनुपम हो गए अब अनुपम जो है दीपक जो है अनुपम के बाया इस विक्ति का बाया किदर होगा इधर होगा इधर बैठेगा और इन दोनों के बीच में विक्ति कितने है चार एक, दो, तीन, चार विक्ति हो गए यहां पर दीपक होगा कौन होगा दीपक इस स्थांग पर दीपक होगा यह यहां से को थे स्थांग पर था यारवे स्थांग पर लेकिन दीपक की जो दाएं से इस्थिती होनी चाहिए वो तेरवी होनी चाहिए बहुती होनी चाहिए तेरवी अभी है कितनी पहली दूसरी तीसरी चौथी पांट अब दीपक देखिए दाएं से तेरने स्थान पर हो गए एक दो तीन चार पांट शे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा तो ये दाएं से तेरने स्थान पर हो गए कि नहीं हो गए अब कुल वेक्ति आप चाहें तो निकाल सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा फंदा फूरा सतर अट ना टारा कुल वेक्तियों की संधर इतनी आवी खारा कि लेकिन हर बार हमें ऐसे नहीं करना है लाइने बना के नहीं गिनना है हमें कैसे करना है ओवर लैपिंग बनाना है क्या भाएं होने चाहिए दीपक और दाएं से 13 इस्थान पर यह होगा दीपक, इन दोनों के मत्ते कितने वेक्ति होंगे, बैठे होंगे, पांच कहा था, तो दूरी कितने कियों जी 6 की, तो 11 में से 5 गया, 11 में से 13 में से 6 चला गया, तो कितना मैं चाहेंगा, 7, 11 साथ जोड़ दे आप आपको इस तरीके से बनाना है और लेपिंग आपको करानी है और बस दूरी निकाल देनी है नेक्स कुश्चन आप लोगों के लिए आपके सामने इन आ रो कमल इस एटींथ प्रॉम दा लेफ्ट एंड इफ रोहन इस सेवेंथ प्रॉम दा लेफ्ट एंड देन हाव बैनी परसंस आर देर इन बिट्विन देम एक पंदी में कमल अठारवें स्थान पर है बाएं छोड से रोहन साथवें स्थान पर है बाएं छोड से दोनों के मध्ध कितने वेक्ति बैठे हैं क्या बता पाएंगे आपको कमल जो है बाएं से कौथे इस्थान पर है अठारवें इस्थान पर है यह कौन है कमल रोहन जो है वो बाएं से ही रोहन बाएं से ही सात्में इस्थान पर है कौते इस्थान पर है सात्में इस्थान पर है देखिए सेवन लिखता है यह है रोहन तो अब इन दोनों के पीच में कितने वेक्टिमेट है कैसे निकालेंगे देखिए कुल दूरी आपको पता है यहां से यहां तक की दूरी आपको पता है कितनी है यहां से यहां तक की दूरी आपको पता है कितनी है अठारा देखे यह अठारा है इतनी दूरी आपको पता है कितनी दूरी कि साथ है अब बची हुई दूरी कितनी हो गई ये दूरी साथ है, बचे हुई दूरी कितनी हो गई है, खारा में से साथ रखा भीजिए, कितना आगया? ग्यारा, ये आई दूरी, क्या आई? डूरी, ग्यारा हमारी दूरी आई, वेक्ती होते हैं, इससे एक कम, तो यहाँ पर कितने वेक्ती बैटे होंगे? तस, उन दोनों कि कमल 28 श्थान पर है रोहन बाएं से 17 पर रोहन जो है कुल दूरी आपकी कितनी है 18 यह दूरी आपकी कितनी है 17 यह दूरी कितनी बची है 18 में से 7 रखा दीजिए किपना हों गया कि यह लेकिन दोनों के बीच में il डिकितने मेठने होंगे दस इतने मेठने हो कि अर्व वर्म मज़ए तरन और मज़ेदान कॉस्चन के विए एक पंपिमि निखिल दाइ छोर्व से गया वाहन है दीपक दाइ चोर से तेरुआ है दिल्पक अनुपम के बाएं है यदि उनके बीच में चार वेक्ती है तब यह वादा कुश्चन हो चुका था एक पंक्ती में मोहित बाएं छोर से बार्मान है सुमित दाएं छोर से पंद्रमान है सुमित मोहित के दाएं है यदि उनके भी छे वेक्ती है कब तब क्या आताना है हम लोगों को What is the rank of Mohit दाएं छोड से मोहित की rank क्या है और पंक्ती में पुल वेक्ती किते हैं Mohit का दाएं छोड से इस्थान और पंक्ती में पुल वेक्ती Mohit का दाएं छोड से इस्थान Mohit का राइट एंड से इस्थान और total number of person total number of person पसाई जल्दी से समझे लोग जवाब दें क्या वोना अनसार तो देखिए कैसे लगाना है कई लोग जवाब सही आए हैं और कई लोग अभी भी जवाब सही नहीं दे रहे हैं देखे एक पंक्ती में मोहित बायं छोर से बारवा है को अधर इस्थान पर है बारवा कहां से बायं छोर से तो बाएं छोर से मोहित को हमने बारवे अस्थान पर बढ़ा लिया का बढ़ा लिया मोहित को बाएं छोर से बारवे अस्थान पर बढ़ा लिया सुमित दाएं छोर से पंद्रवाद है सुमित मोहित के दाएं है सुमित जो है मोहित के दाएं होना चाहिए यानि फिल्गरों का कौन सा बनेगा ये वाला बनेगा और लैपिंग वाला नहीं बनेगा अब देखिए सुमित मोहित के दाएं आगए कि नहीं आगए इन दोनों के बीच उनके बीच छे विक्ती बैठे हैं कितने विक्ती बैठे हैं उनके बीच छे विक्ती बैठे हैं छे दूरी कितने की बढ़ाएंगे बढ़ा दूरी हम लोग साच की बढ़ाएंगे कितने की बढ़ाएंगे साच की बढ़ाएंगे अब क्या पूछा है कुल बढ़ाएंगे कुल निकाल देंगे हम लोग आराम से यहां से लेकर यहां तक की दूरी क्या करते हैं हमारे कुल बढ़ जाएगी 12 और 7 कितना हुआ 19 और 15 15 दूनी 304 34 आगे खुल दूरी माइनस 1 वेक्तियों की संथा टोकल कितनी आगए 31 खुल वेक्तियों की संथा कितनी आगए 31 अब मोहित का दाय छोड से इस्थान पुछाएं कहां से पुछाने दाय छोड से कि मोहित का यहां चोड से स्थान पुछा है 12 कि उल दूरी कितनी है 34 कि यह 34 है यहां तक 12 है तो यह कितनी बची 34 में से 12 माइनस कर दीजिए 34 में से 12 माइनस कर दीजिए तो यह कितना जाएगा 22 कितना जाएगा 22 तो मोहित का दाएं छोर से इस्थान देखे मोहित का 22 छोर से आपको इस्थान पता है दाएं छोर से इस्थान नहीं पता है यहां तक ूरी है 12 यह दूरी आपको निकालनी है 74 इस tootall दूरी में से यह वाली दूरी गटा दें तो już by 24 में में準 हमने 12 गटा दिया कुतना है 24 है में फैसे कोई समय एक बार यह एक कोसा निया कोस़ा करना उदिमाख घर घर गया तो एक ही कोश्चन और का गलब नहीं होना है यह बादा है मिला एक जिनको नहीं समझ में आ रहा हूं वो एक पार वीडियो को फिर से देखेंगा अच्छे से समझ में आए कि पूट कुछन क्या था तो मोहित का लाये शोर से स्थान क्या है इस पाइस होड़ा था निकाला पाइस निकाला है कि पंक्ति में फुल एक्तिन की संख्या कितनी निकाली है हम लोगों ने 33 इस है टोटल निकाला है यह आपके समझ में हागया बहुत है, नेक्ष कोश्चन आपनों के लिए बहुत अच्छा सा, यह थोड़ा सध्यान से लकड़ी होगा, लड़कियों की पंक्ती में, रीना, पल्लवी के बाएं से दस्वी है, जो की दाएं छोर से संद्रवी है, अब नहीं होगा यहाना पर प लड़कियों की पंक्ती में, रीना, पल्लवी के बाएं दस्वी है, जो दाएं छोर से संद्रवी है, जल्दी से आंसर बताईए, क्या होगा इस था? बताईं सभी रों जल्दी से आंसर, जब बताईं की जल्दी से आंसार, जल्दी से संद्रविए, जो नौ अधा होगा है, अधानल में, आप दोड़किया, पुशिपूरा पुर而कनल की फोडों की जखती है, वैसा वैसमक्त मौन हूद को दाएं, बताएं आसम percent होगा है, बनाते जाएं कि पवम्ति में त्सवें के बाएं Her osob जो है पलदी यह कोई महला है पलदी उसके वाएं 10 सान पर है कौन रीना क्वं है हिस यरदा हम सके 2 लगा होता है हमइसा Ensuite पर photographer's यो जो होता है जो की दाइं से 17 असान पर है ताइं से 17 इसान पर कौन enroll फ़सन लिए जो लगा वोता है जो की दाएं से 171 पर है दाएं से 172 अब कुण है पर लुथ में व्यों गर्जार, वूर वख्योगे के ? सब्से पहले क्या उख्या घ्या था ते ँऐ एक बार का रीना जो है पार लभी के से बाएं से दस्लीनugene लभी के वाएं दस्वी रीना है जो हमेंसा लगा होता है वो किसके लिए लगा होता है दूसरे विक्ति के लिए यानि पल्लवी के लिए दाएं से सत्र भी है ये जो महिला है ये दाएं से सत्र में इस्थान पर है आगे क्या कह रहा है स्वाती रीना के दाएं से चौथी है स्वाती जो है वो रीना के दाएं चौथी है अब यहां पर एक लग्की है दाएं चौथी है स्वाती दाएं चौथी है स्वाती यदि स्वाती बाएं से दस्मी है स्वाती बाएं से गौते इस पान पर है दस्मी है तो पंग्ती में कुल लखियां कितनी होंगी अब आप बता सकते हैं ये पिकल अच्छे जबन गया है तो आप आसानी से बता सकते हैं तो पॉंटी में कितनी लगिए है, कैसे निकालना है अपनोगом को यहाह से यहाँ तक ये आपको पताए सतरह, ये आपको पताए कि टॉकल 10 है, ये कि przeci है किप ने कि च्च है जे कि ने तो दस ये पूरा 6 ये 17 ये 10 प्लस 6 प्लस 17 16 दूरी 32 और 13 माइनस 1 बराबर 13 10 ये 16 हो गया 16 दूरी 32 और 13 तो कुल विक्तियों की संख्या कितनी आवे 32 कुल धूरी कितनी आई जी 33 आगली बाद समझ में नहीं समझ में आई हो तो एक बाल फिर देख लिजे जान से एक पंक्ति में रीना पल्लवी के बाएं दस्मीन है यहां पल्लवी को बठा गिया हमने पल्लवी के बाएं इधर जाएंगे बाएं दस्में स्थान पर है और रीना जो की चीज़ ऑसके लिएrüटा है यहां से कंड़वें पल्लवी यह कोथे स्थान पर है कोथे स्थान पर है कोथे स्थान पर है स्वुन है जो हमेंस्था ं के लिए पहले रेक्ति था रीना और दूसरा रेक्ति था पल्लवी न और जो या फू हम caution byson के लिए लगता है इसके लिए k İ कि तोथी कोन về आप स्वारती यदि स्वाती बाएं से दसमी हो ये लगी जो है वो बाएं से दसमें इस्थान पर हो तो प्रम्ती में फुल वेक्टियों की संधा कितनी हो दी कैसे बताएंगे देखो आप फुल निकाल लो के बड़े आसानी से आप यहां से यहां तक निकालना है यह दूरी आपको पता है दस है पूरी यह दूरी कितनी है चार तो यह कितनी बची छे तो छे यह वाली दूरी देखिए छे यह वाली दूरी प्लस दस यह वाली दूरी प्लस 17 यह वाली दूरी इन सब को जोड़ दीजे आपकी कुल वेक्टियों की संधा आ जाएगे 6 गलस 10 गलस 17 गलस गलस 17 माईनश 1 अफ़कोश्य अब जहता जाया वैसा करते जाएक कभी भी कुश्चं आपका गलत नहीं होगा चीजे समझ में आ रही है, आसान हो रहा है कि नहीं, बादा करता हूँ आपसे एक बार ये concept सीख जाएंगे, कभी भी गलत नहीं होगा आपका कोई question, कोई question आपका गलत नहीं होगा, और कोई formula नहीं याद रखना है, बस दूरी निकालते चले जाना है, आपका अंसर आजाने फिर वही चीज़ करूँगा, केवल एक चीज़ याद रखनी है, दूरी माइनस बराबर गेक्ती, गेक्ती प्लस बराबर, अब किसी को कोई समस्या तो नहीं है, आपके काम करिएगा, आपको मैं आज पेडियाफ भिजवा दूगा, पेडियाफ आपको बिजवा देंगे, इसमें लगबग-लगबग 18 कोशन से हैं, कितने कोशन हैं? 18 कोशन हैं, सभी लोग ये 18 कोशन लगाएगा, और जो कोशन आपको ना समझ में आए, वो आप मुझे next दिन कमेंट करके बता दीजेगा, कि सर ये कोशन मुझे नहीं समझ में आए, ये मुझे बता दीजे, मैं आ बस आपको concept चली समझ में आया हो वीडियो एक बार फिर देखिए ध्यान से सुन के देखेगा आप गलती पता कहा करते हैं ध्यान देते नहीं है आपस में बात करते रहते हैं अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो चीजें पहतर समझ में अच्छी समय दूप्यांगे नेक्स्ट विडियो हम लगों की विलएट रिएलेशन की होगे इसकी होगी प्लेट रिएशन नेक्स्ट विडियो रख्त संबंध रखत संबंध और ऐसा अगत संबंध तरह को आपकत पांच इमिनेट में पूराश्च अखर मुगा यहन आपका चैप्टर तीन दिन चलेगा लेकिन बिलड रिलेशन को पॉस्ट नहीं पर दूंगा एक बीजिए को अपका गलत नहीं हुआ तो कल जितने भी दोस्ट हूं सब को बता दीजिएगा कि बलड रिलेशन की कलास चलने वाली है कई सारे कलास में भी बच्छे बलड रिलेशन नहीं पड़े हैं सब को बुला लीजिएगा कल जितने जैदा से ज़ IRA Collinsyum